शिक्षक शिक्षा के जिज्ञासुओं नमस्कार, आपका स्वागत है डॉक्टर पवन शुक्ला एजुकेशनलिस्ट के यूट्यूब चैनल पर। आपको ज्ञात ही है कि हम लोग शिक्षा शास्त्र विषय की चर्चा कर रहे हैं, जिसमें आजकल हम लोग शिक्षा की दार्शनिक पृष्ठभूमि की बातें कर रहे हैं। यानी शिक्षा की जो दार्शनिक पृष्ठभूमि है उसमें यह जानना चाहते हैं कि दर्शन शास्त्र की विभिन्न विचारधाराएँ शिक्षा शास्त्र के यानी सीखने सिखाने की प्रक्रिया कैसे होनी चाहिए किसी देश में, किसी समाज में, किसी राष्ट्र में, वह निर्धारित करती है। तो उसको जानने के क्रम में हम आगे बढ़ते हुए इस समय सांख्य दर्शन की तरफ बढ़े हैं, जिसमें आपने देखा पिछले वीडियो में तो आप जान गए होंगे कि जो सांख्य दर्शन है वह एक सम्यक दर्शन या संख्यात्मक दर्शन के रूप में माना जाता है। इसके प्रणेता कपिल मुनि थे। कपिल मुनि महोदय ने कई किताबें लिखी थी, वो सब बातें आप देखेंगे, जानेंगे। और उसमें मुख्य बातें क्या थी कि वो प्रकृति और पुरुष की बात करते हैं। आपने पिछले वीडियो में देखा तो जाना भी होगा कि इसे द्वैतवाद, अनेकांतवाद, एकात्मवाद तीनों नामों से कहा जाना जा सकता है। क्योंकि द्वैतवाद में जब ये पुरुष और प्रकृति की बातें दो तत्वों की बात करता है तो द्वैतवाद हो जाता है, और जब यह कई आत्माओं के अस्तित्व की बात करता है तो अनेकांतवाद हो जाता है, और उसके बाद जब सिर्फ और सिर्फ एक आत्मा की बात करता है तो एकांतवाद हो जाता है। इस तब होता है जब वो पुरुष को आत्मा या परब्रह्म के रूप में स्वीकार करता है और प्रकृति को माया के रूप में स्वीकार करता है, तो ये था फिर द्वैतवाद की तरफ चला जाता है, जिसमें ब्रह्म को ही सब कुछ माना जाता है। एक ब्रह्म के द्वारा ही माया का जो सृजन होता है और उससे ही सृष्टि का निर्माण और प्रक्रियाओं का संचालन होता रहता है। तो इस संदर्भ में हम आज के जो आज का जो हमारा प्रकरण है वह है सांख्य दर्शन में जो छात्र संकल्पना है उसकी बात करते हैं कि जो सांख्य दर्शन है उस सांख्य योग दर्शन में छात्र की क्या बात हो, क्या संकल्पना है, छात्र किसे कहा जाता है उसके बारे इसके बारे में आप जानते ही हैं कि जो चिंतन मनन निधिध्यासन करने योग्य होता है वो छात्र होता है। तो चिंतन मनन निधिध्यासन ये इसके पहले आपने देखा ही है कि ये बहुत ही ज़रूरी चीज़ है, जिसमें जो छात्र होता है उसकी क्या खूबियाँ हैं, छात्र किसे कहा जाता है, उसके बारे में थोड़ा सा हम प्रकाश डालना चाहेंगे। इसमें आपके सामने कुछ बातें बताना चाहेंगे। आइए चलते हैं आगे, क्या क्या कहा गया है इसके संदर्भ में देखते हैं कि देखिए मुख्य बातें आपके सामने हैं। सांख्य दर्शन का जो मूल ग्रंथ है वह कपिल मुनि, जो कपिल मुनि महोदय थे, जो गंगा सागर के पास उनका आश्रम आज भी है, उनका जो तत्व समाज है यह इनका मूल ग्रंथ था। क्योंकि वो संक्षिप्त था तो उसकी व्याख्या करके उन्होंने सांख्य सूत्र का निर्माण किया। तो आप जानते हैं विचार प्रक्रिया के दो तत्व होते हैं, जो इसके पहले वाले वीडियो में आपने देखा, पुरुष पुरुष के तीन भाग में बताए गए, प्रकृति, महत, अहंकार। और अहंकार के संदर्भ में आपने उस चार्ट या देखा, पिछले वीडियो में देखिएगा। मन, ग्राम, ज्ञानेंद्रियाँ, कर्मेंद्रियाँ और तन्मात्राएँ। और ज्ञानेंद्रियों के बारे में आपने जा, जानते हैं कि हाथ, आपकी जो त्वचा है, आपका कान है, आँख है, जीभ है और नाक है। और कर्मेंद्रियों में आपका मुख, हाथ, पैर और गुदा है, जननेंद्रियाँ हैं। तन्मात्राओं में आपने देखा है कि शब्द, स्पर्श, रूप, रस, गंध, तो पांच तन्मात्राएं हैं। और उन पांच तन्मात्राओं से पंच महाभूतों का जन्म होता है, आकाश, वायु, तेजस, बल, पृथ्वी का। तो जो इसके आप प्रकृति के पुरुष के संदर्भ में जब आप पहला वर्गीकरण होता है तो उसमें प्रकृति, महत और अहंकार तीन चीज़ें आती हैं। तो ये विचार प्रक्रिया के दो तत्व हैं। ये विचार प्रक्रिया जो चलती है, क्योंकि यहाँ छात्र संकल्पना में हमें देखना है तो छात्र विचार विमर्श की प्रक्रिया में ही आगे बढ़ता है अध्ययन करने के लिए। तो इसके दो तत्वों में एक अहंकार है और दूसरा तत्व महत्व महत्व है। अहंकार क्या होता है कि अहंकार जो होता है, अहंकार और महत्व दो बातें हैं इसमें। ये अंतिक अंतःकरण की बातें हैं, ये बाह्यकरण नहीं है, ये सब अंतःकरण है। और स्थूल शरीर में इनका कोई अस्तित्व कहीं दिखाई नहीं देता है। आप चाहें कि जैसे आप हाथ, पैर, आँख, मुंह, कान को देख रहे हैं, इस तरह से आप चाहें कि अहंकार को देख लें या महत्व को देख लें तो ये संभव नहीं है, क्योंकि ये बाह्यकरण नहीं है, ये अंतःकरण के अंग है। बाह्यकरण में जो आपको बाहरी बाहर से दिखाई दे रहे हैं बाह्यकरण के अंतर्गत आते हैं। जो अंतःकरण में है, जो आपके अंदर विद्यमान है, वो जो विचार, जो भी गुण है, विशेषताएं हैं, अस्तित्व है, जैसे मन आपका छठी इंद्रिय है, वो भी नहीं दिखाई देता है। इसी प्रकार आपका अहंकार और महत्व भी नहीं दिखाई देता है। तो अहंकार का तात्पर्य क्या है? तो अहंकार का तात्पर्य है कि एक वर्ष की आयु में, देखिए यहाँ याद रखिएगा कि एक वर्ष की आयु में अहंकार का जन्म हो जाता है। यह एक वर्ष की आयु में, एक वर्ष की आयु में अहंकार का जन्म हो जाता है कि मैं, मेरा, इस तरह की बातें बच्चा जानने लगता है कि इसके पश्चात आजीवन इसका विकास होता रहता है और ये स्व का प्रतिनिधित्व करता है। अगर ये आता है एक साल में, तभी आप जो देखते होंगे कि कोई बच्चा है, मैं हूँ या मेरा है, मेरी मम्मी, मेरा पापा, मेरा सामान, मेरा खिलौना, मेरा दूध, इस तरह की बातें वो करता है। तो एक वर्ष में मैं या महत अहंकार का विकास शुरू हो जाता है। और ये अहंकार जो है, ये जो स्व है, ये जीवन पर्यंत चलता रहता है। मैं मेरा का भाव जब तक रहेगा तब तक चलता रहेगा। और मनस जो है, मनस का कार्य जो है वह कोई भी जानकारी है उसको वस्तुनिष्ठ ढंग से प्रस्तुत करना है। लेकिन उसके बारे में जो जो उसका जो कलात्मक रूप से व्याख्या है वह अहंकार के कारण ही संभव होती है, क्योंकि अहंकार अपने हिसाब से मैं, मेरा एक प्रत्यय निर्मित निर्मित करता है स्व का, और उस स्व के निर्मित करने के पश्चात ही बालक में जो समाजीकरण है, संस्कृतिकरण है, ये आत्मीकरण है, ये सब प्रक्रियाएं उसी के द्वारा होती हैं। और जो व्यक्तिकरण देखा जाए तो वैयक्तिकरण को अहंग के कारण संभव माना जाता है, जो व्यक्ति विभेद होता है। यदि मतलब सब में मैं का भाव न रहे तो सब एक समान हो जाते, क्योंकि मैं अहंकार जो आता है, अहंकार के कारण ही जो विभिन्न प्रकार के गुण दोष जो भी हैं वे विकसित होते हैं, वो विकासशील रहते हैं। तो उसी के कारण व्यक्ति व्यक्ति में, बालक बालक में, संसार के समस्त प्राणियों में भेद पाया जाता है। किसके कारण? इस अहंकार के कारण, इस स्व के कारण। तो आरंभ में जो बालक का अहंकार है वो बहुत कम होता है, यानी न्यून होता है, और आयु के साथ साथ ये बालक बढ़, बालक की आयु के साथ साथ ये बढ़ने लगता है। तो जो बालक की, बालक जो जो महत है, दूसरा प्रत्यय जो है ये महत है, ये बाल विकास का सर्वोच्च शिखर है, ये बुद्धि या महत का विकास करना। मन क्या करता है आप जानते हैं, मन ज्ञान की वस्तुओं, विषय वस्तुओं का आकलन करता है और अहंकार उसे आत्मसात कर लेता है। देखिए लिखा भी है कहीं, बाल विकास का जो सर्वोच्च शिखर है वो बुद्धि या महत का विकास है। मन, अहंकार, बुद्धि क्रमशः चित्त के ज्ञानात्मक, भावात्मक और क्रियात्मक पक्ष हैं। ध्यान दीजिएगा, मन, अहंकार, बुद्धि। मन ये क्या है? ये ज्ञानात्मक पक्ष है जिससे ज्ञान मिलता है। अहंकार ये भावात्मक पक्ष है और बुद्धि यह क्रियात्मक पक्ष है। ये तीनों के, के तीनों के जो तीनों हैं, इनके तीनों के ये पक्ष हैं जो हमारे आपके व्यक्तित्व में पाए जाते हैं। तो बालक, पुरुष और प्रकृति व अन्य तत्वों का मेल होता है। बालक क्या है? बालक के संदर्भ में आप जाने कि बालक पुरुष, प्रकृति व अन्य तत्वों का मेल है। पुरुष यानी आत्मा, प्रकृति माने जो उसकी माया है, और अन्य तत्व यानी जो पुरुष प्रकृति के सम्मिश्रण से, संघात से जो कंपाउंड पैदा हो रहे हैं, जो अन्य बातें जैसे मन हो गया, इंद्रियां हो गई, ज्ञान इंद्रियां हो गई, कर्म इंद्रियां हो गई, तन्मात्राएं हो गई, महाभूत हो गए, ये सब जो पैदा हो रहे हैं, इन सब का जो मेल है वही बालक होता है। तो उस बालक का जो सर्वोच्च विकास है वो बुद्धि या महत का विकास होता है। मन, अहंकार, बुद्धि जो हैं वे क्रमशः चित्त के ज्ञानात्मक, भावात्मक और ज्ञानात्मक, भावात्मक और क्रियात्मक पक्ष हैं। ये बुद्धि के ज्ञानात्मक, भावात्मक और क्रियात्मक पक्ष होते हैं। और मन ज्ञान की वस्तुओं का आकलन करता है। मन जो है आपका, ये जो मन है वो ज्ञान की वस्तुओं का आकलन करता है। अहंकार उसे आत्मसात करता है, उसको अपने अंदर समाता है। और बुद्धि क्या करती है? बुद्धि जो है यह मन के पास ले जाती है, इन सब का निर्णय लेती है। लेकिन जानते हैं ना, अहंकार इसका निर्णय नहीं ले सकता है। मन के पास वह जग, जगत जो संसार है उसके अनुभवों का संकलन है। अहंकार क्या करता है? सहज प्रवृत्तियों और संवेगों का संकलन है, सुख दुख आदि की जो अनुभूतियां हैं, भंडार है। बुद्धि क्या करती है? उनका चिंतन करती है और क्या करणीय है क्या अकरणीय है उसका निर्णय लेती है। देखिए, इसीलिए इसको क्रियात्मक पक्ष कहा गया कि बुद्धि चिंतन करेगी, मन क्या करेगा? वो बाह्य जगत के अनुभवों को आपके सामने प्रस्तुत कर देता है कि ये अनुभव ऐसा है। अहंकार उसको आत्मसात कर लेता है, उसमें जो उसके साथ अहंकार के साथ आपके स्व के साथ जो सुख दुख की अनुभूतियां विद्यमान हैं, अहंकार उसमें उसको ले जाता है, रख देता है। लेकिन उसमें करणीय क्या है, अकरणीय क्या है, औचित्यपूर्ण अनौचित्यपूर्ण जितने भी प्रश्न हैं उनका निर्णय बुद्धि करती है। इसलिए बुद्धि को क्रियात्मक पक्ष रखा गया। तीनों बातें आप शायद अच्छी तरह से समझ रहे होंगे कि मन, अहंकार, बुद्धि। मन ज्ञानात्मक पक्ष है, उससे सूचनाएं मिलती हैं ज्ञान के संदर्भ में, और भाव अहंकार भावात्मक पक्ष है क्योंकि यहाँ भावनाएं विद्यमान रहती हैं, और बुद्धि क्रियात्मक पक्ष है क्योंकि इसके द्वारा तर्क वितर्क करके उचित निर्णय लिया जाता है। तो ज्ञान प्राप्ति की प्रक्रिया में जो है ये इंद्रियों से जो विषय सामग्रियां मिलती हैं उसको जो है इंद्रियां क्या करती हैं, इंद्रियां मन तक पहुंचा देती हैं। इंद्रियां क्या करती हैं, इंद्रियां ज्ञानेंद्रियां हो या कर्मेंद्रियां हो, कहाँ पहुंचाती हैं, मन तक पहुंचाती हैं। अभी इस चार्ट को आपको समझाते हैं। वो मन तक पहुंचा देती हैं, ज्ञानेंद्रियां क्या, इन इंद्रियां अनुभव जो भी लेती हैं उसको मन तक पहुंचा देंगी। मन जो है संकल्प करके आपका अहंकार तक पहुंचा देगा। अहंकार अपने विद्यमान जो पूर्व के विद्यमान उसके ज्ञान के भंडार हैं उनमें सुख दुख की अनुभूतियों के साथ वह उनका मेल कराता है, वह आत्मसात करता है। लेकिन अहंकार उसका उचित अनुचित निर्णय लेने के लिए बुद्धि के पास भेज देता है। और बुद्धि संवेग जो होते हैं, बुद्धि संवेग विषय के रूप में रूपांतरित होकर अहंकार के माध्यम से माध्यम द्वारा मन को कर्म करने के लिए पुनः प्रेषित करती है। यानी बुद्धि जो है उसको तर्क वितर्क करके उचित उचित का निर्णय ले लेती है, उसके बाद पुनः उसको आ, मन के पास भेज देती है कि आप फिर से इसको कवर कराइए, इस पर ऑर्डर कराइए, इसको काम करिए। देखिए आप ये भी मैं मैं मार्कर आपको दिखा रहा हूँ, तो ये मार्कर भी दिखाना, ये बुद्धि हमारे मन अहंकार बुद्धि की जो प्रक्रिया है इस क्रम में ही चल रहा है कि मन अहंकार, देखिए मन अहंकार बुद्धि, ये तीनों बातें हैं ना कि मन कहता है अहंकार से, अहंकार कहता है बुद्धि से, और बुद्धि निर्णय ले लेती है, उसके बाद फिर से वह मन को ऑर्डर कर देती है। तो इस तरह से यह प्रक्रिया चलती रहती है। जरा सा इसके चार्ट को समझिए। तो ये मान लीजिए आपके सामने संसार की कोई ज्ञेय वस्तु है, जो जानना है आपको, संसार की कोई वस्तु यहाँ पड़ी है, मान लीजिए मार्कर पड़ा हुआ है, तो ये ज्ञेय वस्तु है, इसके संदर्भ में सूचनाएँ आपका अहंकार, आपका बुद्धि नहीं लेगी, आपका मन लेगा। किसकी सहायता से? ज्ञानेंद्रियों और कर्मेंद्रियों के सहायता से। मन जो है अतीन्द्रिय है, वही इन इंद्रियों का संचालक है, नियंता है। तो मन पाँच ज्ञानेंद्रियों, पाँच कर्मेंद्रियों की सहायता से मन इससे प्राप्त जो सूचनाएँ हैं उसको कलेक्ट करवाता है और संवेदन प्रभाव उत्पन्न होता है। यानी ऐसे मनस में जब ये सूचनाएँ यहाँ पहुँचेगी तो विश्लेषण करेगा मन, संश्लेषण करेगा, सामान्यीकरण आदि के द्वारा प्रत्यक्ष ज्ञान करेगा और एक संवेदन प्रभाव उत्पन्न होगा। जब एक सेंसेशन इफेक्ट उत्पन्न होता है अनएक्सप्रेस्ड, यहाँ अप्रकट लिखना चाहिए थोड़ा सा, अनअभि अनअभिव्यक्ति, ये जो सेंसेशन इफेक्ट उत्पन्न होता है अनएक्सप्रेस्ड होता है। यहाँ जो संवेदन प्रभाव ज्ञानेंद्रियों और कर्मेंद्रियों से जो सूचनाएँ आप मन को प्राप्त होती हैं, मैंने उदाहरण दिया कि मार्कर का, तो ये मार्कर है, आपने देखा जाना जो भी हो उसको बोलिए। अभी अभी आप मार्कर के संदर्भ में देखिए कि ये मार्कर है। इस मार्कर को जानने के लिए आपके लिए सबसे पहले कौन सक्रिय होगा? मन। मन के हारे हार है, मन के जीते जीत। अगर आपका मन सक्रिय नहीं हो रहा है तो मार्कर हो, कुछ भी हो, नाग हो, जहरीला सांप हो, बम हो, आपका मन कहीं और खोया है तो इससे कोई वास्ता होगा नहीं होगा। इसे आप कोई महत्व नहीं देंगे। आपकी ज्ञानेंद्रियां तब भी हैं, आपके कर्मेंद्रिय तब भी है, आपका अहंकार है, मन है, बुद्धि है, सब कुछ है, लेकिन आपका मन इस तरफ नहीं आ रहा है। तो सबसे पहला काम तो मन को करना होगा, क्योंकि मन अतीन्द्रिय है। जब मन सक्रिय हुआ तो इसने ज्ञानेंद्रियों और कर्मेंद्रियों से कहा कि समझो वो मार्कर क्या है, उसके बारे में सूचनाएँ ला कर दो। तो ज्ञानेंद्रियां कर्मेंद्रियां जो है एक अनअभिव्यक्ति संवेदन इनमें पैदा होता है और ये ज्ञान को लेती हैं या इसके द्वारा अनएक्सप्रेस्ड सेंसेशन इफेक्ट जो उत्पन्न होता है उससे वो मन को सूचनाएँ देती हैं इस मार्कर के बारे में कि ये इतना लंबा है, इतना मोटा है, हरे रंग का चलता है, ये कंपनी है, वो है, ये है, जो भी है, इस तरह की बातें सब बताएँगे। तो मन क्या करेगा, जो सूचनाएँ ज्ञानेंद्रियों और कर्मेंद्रियों से मिलती हैं, एक बालक के संदर्भ में भी यह बातें उतना ही सख्त महत्वपूर्ण है जितना एक वयस्क के। तो छात्र संकल्पना में कैसे सीखेगा ये आपको जानना है। तो ज्ञानेंद्रियों के द्वारा, कर्मेंद्रियों के द्वारा मन को जो सूचनाएं मिलती हैं, मन उस सूचनाओं का विश्लेषण करता है, संश्लेषण करता है, सामान्यीकरण करता है आदि के द्वारा वो प्रत्यक्ष ज्ञान प्राप्त करता है। अब उसको जो मिला कि देखो भाई ये मार्कर है, आपके हमारे बच्चे के जो भी देख रहा है, जो भी जानना चाहता है, उसको उसके स्व तक ले जाता है, उसके अहंकार को देता है सूचनाएं कि देखो ये मार्कर है। तो अहंकार कुछ खास उस पर तर्क वितर्क नहीं करता है, मन जैसा बता देता है अहंकार वो ऐसा स्वीकार कर लेता है। अहंकार उसको उसी रूप में आत्मसात कर लेता है जैसा कि मन ने उसे बताया है। मन के मत पर आपका अहंकार सर्वदा चलता है। तो आत्मीकरण तो कर लेता है, भावात्मक पक्ष है, आत्मीकरण होता है, भावात्मक पक्ष में आत्मीकरण हो गया, लेकिन ये क्रिया में नहीं जा रहा है। क्रिया में यह कब जाएगा? क्रिया में यह मार्कर के संदर्भ में सूचनाएं तभी जाएंगी जब इस आत्मीकरण के संदर्भ में जो भी विषय वस्तु आत्मसात की गई है अहंकार के द्वारा, उसको बुद्धि लेगी और उस पर अपनी जो प्रक्रियाएं हैं, उसकी बहुत सारी प्रक्रियाएं, कग्निशन, मेमोरी और कन्वर्जेंट थिंकिंग, डाइवर्जेंट थिंकिंग, तमाम चीज़ें आप उसमें कितना मनोविज्ञान में बुद्धि के संदर्भ में आप देखें, जितना जानिए कम है कि वो निश्चयकरण करता है। एक शब्द आप फिलासफी में समझिए तो बुद्धि क्या करती है, उस अहंकार का जो आत्मसात किया हुआ विषय वस्तु है उसका वह निश्चयीकरण करती है कि आखिर यह है क्या। जब वो निश्चयीकरण कर लेती है तो क्रियात्मक पक्ष की ओर जाती है और एक संकल्प लेती है, कर्म के लिए कहती है, और ज्ञानेंद्रियों कर्मेंद्रियों को मन कर्म के लिए, मन ये देखिए मन को सूचना देती है बुद्धि। बुद्धि क्या करती है, मन से कहेगी और मन एक संकल्प लेगा, संकल्प लेकर के कर्म के लिए वह ज्ञानेंद्रियों और कर्मेंद्रियों को पुनः कहता है एक्शन के लिए। जब वो बातें बुद्धि कहेगी कि भैया देखो ये मार्कर के संदर्भ में सूचनाएं जो प्राप्त हुई हैं ये सही है, अगली बार ऐसा कुछ दिखता है या फिर आपको मार्कर मार्केट में लेना जाना है तो जो ऐसा दिखे उसे ही मार्कर समझिएगा। तो यह मन को बुद्धि बता देती है, यानी ये जो क्षीर नीर का विवेक है वो काम बुद्धि का है। शुभ अशुभ, करणीय अकरणीय, श्रेयस प्रेयस, जो भी आप समझिए, जो निर्णय लेने की स्थिति है वह निर्णय बुद्धि लेती है। और जब निर्णय बुद्धि ले लेती है तो वह बुद्धि मनस की तरफ पहुंचा देती है कि भाई देखो ये है, अब इस पे आपको करना है।
तो बुद्धि मनस जो है संकल्प लेता है उसका का करने के लिए, और एक्शन के लिए वो ज्ञानेंद्रियों और कर्मेंद्रियों को कहता है। इस तरह से बालक में ये ज्ञान की प्रक्रिया का जो संचालन सांख्य दर्शन अपेक्षा करता है कि जो एक शिक्षक होगा विद्यार्थी की इस पूरी जो प्रक्रिया है, इसको आप कह सकें तो सूचना प्राप्ति की प्रक्रिया कहिए या ज्ञान की प्रक्रिया कैसे बालक प्राप्त कर रहा है ये कह सकते हैं, या बालक कैसे सीखता है इसको कह सकते हैं। तो इस ज्ञान की प्रक्रिया का एक बहुत ही महत्वपूर्ण योगदान माना जाता है शिक्षा दर्शन में सांख्य का, क्योंकि इस तरह से समझाया ये मनोवैज्ञानिक रूप से भी बेहतर ढंग से समझाया गया, क्योंकि इसमें जो है आप मनोविज्ञान में देखेंगे कुछ बातें आज भी, आज का भी मनोविज्ञान दर्शन, आज का भी विज्ञान हमारे सनातन जो प्राचीन धर्म विज्ञान और दर्शन के विषय वस्तु हैं वहाँ तक आज भी नहीं पहुँच पाया है। ग्यारह सूर्यों की बात हुई है ज्योतिष शास्त्र में और तमाम ग्रंथों में कि ग्यारह सौर मंडल हैं। अभी आप पूरे विश्व का जो विज्ञान है वह एक ही सौर मंडल तक चक्कर लगा पाया है। तो इस ढंग से बहुत से भी बातें हैं। आप सतयुग, त्रेता और कलयुग की बात करते हैं, इस तरह से जो युगों का बंटवारा हुआ ब्रह्मा विष्णु महेश में, ब्रह्मा विष्णु महेश भी यही हैं, सतरतम की बात है, उसकी व्याख्या है। तो ये एक बृहद व्याख्या है ज्ञान की प्रक्रिया का, किस तरह से बालक प्राप्त करेगा। सांख्य एक बहुत बड़ा दर्शन है, बहुत ही बृहद दर्शन है। हम यहाँ शिक्षा दर्शन में उसको थोड़ा सा समेटने का प्रयास कर रहे हैं कि किस जितना आपके लिए आवश्यक है उतना ही। अभी तो उसके बहुत से कार्य कारण सिद्धांत और तमाम क्या-क्या सिद्धांत हैं उनको बताना बहुत मुश्किल है, फिर भी मैं प्रयास आपको कर रहा हूँ कि ये बातें आपको बेहतर ढंग से समझ में आनी चाहिए जो शिक्षा के संदर्भ में आवश्यक हैं। तो शिक्षा के संदर्भ में ये बात शायद आपको ज्ञान की प्रक्रिया बालक की समझ में आ गई होगी। यही सांख्य दर्शन नहीं रुकता है। सांख्य दर्शन की जब शिक्षा की दृष्टि से व्याख्या आप देखने लगते हैं तो आपको आपको यह समझ में आता है कि छात्र का जो शरीर है वह तन्मात्राओं से बना है, ज्ञानेंद्रियों व कर्मेंद्रियों का ढांचा है। आप पिछले वीडियो में देखे होंगे तो पंच महाभूतों और पंच तन्मात्राओं की बात की जाती है कि शब्द, स्पर्श, रूप, रस, गंध, ये पांच तन्मात्राएं हैं। शब्द से आकाश और स्पर्श से वायु, रूप से अग्नि, तेजस, शब्द, स्पर्श, रूप, रस से जल की और गंध से पृथ्वी की। ये पंच महाभूतों की पहला जो अस्तित्व आता है वो तन्मात्राओं का आता है। उन तन्मात्राओं से ये पांच पंच रत्न यह रत्न रचित शरीर है, तब इस पांच रत्न को जो शरीर का निर्माण होता है उस तरह आगे बढ़ती है। इसीलिए कहा गया कि जो छात्र का शरीर है वह तन्मात्राओं से बना है, ज्ञानेंद्रियों व कर्मेंद्रियों का ढांचा है और पुरुष की चेतना के प्रकाश से ज्ञान प्राप्त होता है।
यहाँ प्रकृति और पुरुष दोनों को समान महत्व दिया गया है। पुरुष को पुरुष, क्योंकि पुरुष चेतना है, लेकिन बिना किसी आधार के वह चेतना सक्रिय भी नहीं हो पाएगी, इसलिए पुरुष को एक आधार चाहिए, तन्मात्राओं से बना ज्ञानेंद्रियों कर्मेंद्रियों का एक ढांचा चाहिए जिससे कि वो ज्ञान प्राप्त कर सके। सांख्य जो है छात्र के शरीर व आत्मा के को आत्मा के सर्वांगीण व सर्वोत्कृष्ट विकास पर बल देता है। यहाँ पर देखिए एक बात आपको समझना होगा कि जो सांख्य दर्शन है यह बालक के शरीर और आत्मा दोनों का सापेक्षिक महत्व देता है। देख चुके हैं आप, आत्मा भी पर्याप्त रूप से महत्व को रखती है और शरीर का भी कहीं किसी ढंग से उपेक्षा नहीं की गई है। और आप पहले ही देख चुके हैं एकात्म एकात्मवाद भी है, अनेकात्मवाद भी है कि ये सभी अस्तित्वों को अलग स्वीकार करता है, यानी ईश्वरवादी दर्शन है, ये ईश्वर को नहीं स्वीकार करता है। तो ये कहता है कि जितनी शरीरें हैं, जितने अस्तित्व हैं, वो सब ईश्वर हैं। यदि ईश्वर है तो जितने हैं सब ईश्वर है, अनेकांतवाद हो जाता है। तो इसीलिए इसके, इसमें देखा जाए तो शरीर और आत्मा दोनों को पर्याप्त महत्व मिलता है। जो पश्चिम का आरोप लगता है कि भारत भारतीय चिंतन पर जो केवल वो आत्मा की आत्मा का विकास की बात करते हैं, बाकी शरीर को उपेक्षित कर देते हैं, तो यहाँ आपको यह आपके सामने यह एक बहुत बड़ा जवाब होगा कि ऊपर उत्तर का प्रश्न का कि देखिए हमारे यहाँ सांख्य योग दर्शन है जिसमें शरीर और आत्मा दोनों का पर्याप्त, वैसे कोई भी दर्शन आपकी शरीर की उपेक्षा नहीं किया है, लेकिन जो आरोप झूठा लगाया जा रहा है उसकी बात कर रहे हैं कि आप शरीर और आत्मा दोनों के महत्व की बात करते हैं। ये जो है सम्यक मार्ग मध्यम मार्ग प्रस्तुत करता है। यह केवल आत्मा बिना शरीर की सहायता से अपने आप को अभिव्यक्त नहीं कर सकती और बिना शरीर के आत्मा पंगु है तथा निष्क्रिय है। और दूसरी ओर आत्मा के प्रकाश के बिना ये शरीर क्या है, अंधे के समान है। जीवन में जो परिपूर्णता लाने के लिए शरीर और आत्मा, शरीर और आत्मा दोनों का जो है संतुलन आवश्यक है, दोनों का सहयोग आवश्यक है। और छात्र ये इसीलिए जो मूल उद्देश्य इसका है कि विद्यार्थी के सर्वांगीण व सर्वोत्कृष्ट विकास की बात की जाती है, उसके ज्ञानात्मक, भावात्मक, क्रियात्मक पक्ष जो आप टेक्नोलॉजी में ब्लूम जैसे वर्तमान के विद्वानों को सुनेंगे, ये बातें आपको महर्षि कपिल मुनि के समय ही मिलती हैं कि ज्ञानात्मक, भावात्मक और क्रियात्मक पक्षों का विकास करना ये इनका महत्वपूर्ण लक्ष्य है। और कैसे वो प्रक्रिया चलती है यह हो गया आपका। और बालक क्या है इसके संदर्भ में आपने जाना कि बालक पुरुष व प्रकृति के, पुरुष प्रकृति व अन्य तत्वों का मेल होता है, वह उसमें न तो पुरुष को और न तो प्रकृति को किसी को उपेक्षित नहीं किया जा सकता। इस तरह से छात्र संकल्पना के संदर्भ में मैंने आपको पूरा समझाने का प्रयास किया। जो बातें पूछनी हो आप पूछ सकते हैं, आपका कमेंट बॉक्स में स्वागत है। चैनल लाइक करने, शेयर करने, सब्सक्राइब करने में भी आप विचार कर सकते हैं। धन्यवाद, नमस्कार।